शिंदुजी से बात करते हैं नमस्टाव सर्थ शिंदुजी नमस्थे शिंदुजी मुझे बताया गया कि आप टोक्यो ओलेंपिक से पहले ओलेंपिक साइज कोट में प्रैक्टिस करना चाहती थी अब गोची बावली में आपकी प्रैक्टिस कैसी चल रही है शिंदुजी बावली में प्रैक्टिस बहुत अच्छा चाहती है सर्व मैं ये चूज किया क्योंकि अभी अलंपिक स्टेरियम बहुत बढ़ा है और वो एसी और वो शार्टिस कर रही है तो इसी ये मैं ये सोचा की तीक है अगर अच्छा स्टेरियम है तो क्यो उपर्चिनिटी है तो क्यो ने के लुकर के अगर अगर प्रैक्टिस कर रही हु सर्थ अविस्ली मैं गवर्मेंट से पर्मिशन लिया का सर्थ आपके परिवार जन भी मेरे सामने है मैं उनको प्रणाम करता हूं मुझे याद आता है कि गोपी जन जी ने एक इंटर्व में कहा था तो उन्होंने रियो ओलम्पिक के पहले आपका फोन ले लिया था आपको आइस क्रिम भी खाना फॉलाउ ने किया था आपके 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 कारे पर पहावत ने लगी हुए या रापको चुट मिली है क्योंकि एक अथलीट के लिए डाइट बहुत इंपोर्टन है और अभी ओलम्पिक्स है तो तायारी कर रही हूं तो विसली तोड़ा डाइट कंच्रोल तो करूंगी तो आइसक्रीम उतना नहीं काती हूं सर बस कभी-कभी काती हूं देखें सिंदु जी माता पिता दोनों खुद स्पोर्ट में रहे हैं और इसलिए मेरा मन करता है आज मैं उनसे भी एक बात जरूर करूंगा आपको नमश्कार आप यह बताईए जब किसी बच्चे की रुची खेल में जाने की हो तो कई परेंट्स के लिए बहुत मुश्किल होता है बहुत सारे लोगों को धेरो आशंगा है रहती है आप ऐसे सभी पेरेंट्स के लिए क्या संदेश देना चाहेंगे बस सर पेरेंट्स यह जानना चाहिए कि अगर अपने बच्चे हेल्थ वाइस अच्छे हुए तो सुब कुछ बड़ा होगा क्योंकि आप तोड़ा खेलेंगे तो आपका हेल्थ अच्छा होगा आपका कॉंसेंट्रेशन बढ़ेगा हर इश्यूस में आप लोग आगे बढ़ेंगे और जुरूर आप उपर आ सकते हैं आप एक सफल खिलाडी के मात्विता हैं अपने बच्चों को स्पॉर्ट परसंद बनाने के लिए कैसी पैरेंटिंग करनी होती है सर्प्राइंटिंग तो फस्ट पेरेंट्स ही तो डेडिकेट करना चाहिए सर क्योंको एंक्रेज करना है यहां तो मोटिवेट देम आप तो जानते हैं गोवर्मेंट तो हर तरह से हर किलाड़ी को हो सब फेसलिटी दे रहे हैं सो उसको हमारे बच्चों को समझाते हुए देश का नाम ऊपर करने के लिए मैंद करना है और अच्छा नाम कमाना है करके हम उनको पर सहित करके खर जो भी बच्चों को हम यह पहले सिखाना है कि रस्पेक्ट देना जो भी है रस्पेक्ट दो और उनका आशिरवाद दो सिंदु जी आपके माता पिता ने आपको विश्वे चैंपियन बनाने के लिए बहुत त्याग किये हैं उन्होंने अपना काम कर दिया है अब आपकी बारी हैं आप खुब महनत कीजिए और मुझे विश्वास है कि इस बार भी आप जरूर सफल होगी और इज़र सफलता के बाद मेरा मिलना होता ही आप लोगों से तो मैं भी आपके साथ आईस्क्रिप खाऊगा सतत जोईस का लाग समाचार जो आमाटे डाउनलोड करों इटीवी भारते ने